वेलकम तो लाणिंग अंसाइड, THCDC इंडिया लिमिटर से वेकेंसी आया है, Master of Social Work and Rural Development दोनों eligible है यहापे, salary भी काफी अच्छा दिया जाएगा, almost 70,000 दिया जाएगा आपको salary यहापे, जो वेकेंसी उसके बारे में डिटिल्स डिसकास कर लेते हैं, बहुत सारे वेकेंसी आप यहापे देख सेखतो, आपको यहापे क्लिक करना है, वेबसाइट का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दोंगा, वेबसाइट क्लिक करने के बाद आपका PDF पूल जाएगा, THDC, India Limited से वेकेंसी है, यहापे यहापे यह रिकूट्मेंट, यहापे इंजिनियरिंग डिपार्टमेंट के लिए बहुत सारा है वेकेंसी, तो यहापे जो लोग इंजिनियरिंग फ्रेंड से आपका, आपको आप दे सकते, बाकि हापे देख सेखते हैं कि एक्जिक्टिव जो मास्टर से इन सोचिल वाक, एन सेनियर एक्जिक्टिव मास्टर सोचिल लग इसके लिए त्री पूस्ट और अना अधर सेखते हैं कि इंपोर्टन इंफरमेशन जो है में बता देता हूँ आप लोग को, qualification आप लोग देख लेया ना serial number 10 and 11 का यहाँ पर देख सेकते हो आप लोग कि executive के लिए master in social and senior executive के लिए master in social लग चाहिए, so डोनों के लिए master degree in rural development और master degree in social that means MSW लोग या तो rural development में MA के लोग डाल सेकते but उनका 60% उनका marks होना चाहिए, यह not less than 65% marks in 10 and 12 board examination, so obviously SCST के लिए relaxation ही, यह सब आप देख लेया ना, कितना परसंद, 64 and 65, यह सब देख लेया ना, आप details, so basically आपका 60% master degree में होना चाहिए and 10 and 12 में 65 percentage होना है salary भी आप लोग देख लो ही हापे salary अच्छा salary, age limit भी है post number जो हम लोगों का 10 and 11 है 10 and 11 के लिए post number आप लोगो को 40, 32 years के उपर नहीं होना यान 40 years के उपर नहीं होना, so उसके नीचे होने से आप form डाल सेकते हो, बाकी details आप देख लो, read out कर लो, age relaxation as per government norms होगा आपका, selection process में क्या होगा, basically आपको पहले shortlisted किया जाएगा and then आपको personal interview के लिए बुलाया जाएगा, eligible candidate में भी shortlisted है category wise shortlist पनाएगे उसके बाद आपको personal interview के लिए बुलाया जाएगे so याप पर चो qualified percentage है OBC जो unreserved and EWS के लिए 50% कार्ट अफ होगा, SC, ST, BW के लिए 30% कार्ट अफ होगा यापे, इस पर reserve rules के लिए होगा ये सब, so health facilities भी आपको सारा मिलेगा यापे, इस पर government norms and limited agency का जो norms है उसके साब से आप मिलेगा आपको salary का pattern के ऐसा होगा fix पे कितना है, fix allowance कितना है, PF कितना है, gratuity कितना है ये सब, आप देख लो basically आपका जो salary बनेगा वो 60,000 बनेगा for post number 10 10 के लिए आपको 10 के लिए आपको 60,000 पर मन salary बनेगा and जो 11 बाला भी form डालोगे master day के बाले, तो यहापे आप 70,000 आपका salary बनेगा, तो यहापे card, different division है salary के, ये सब आप देख लिया ना, बाकी इतना important नहीं है, but एक important चीज़ है, ये last date का भी इसका, so last date के लिए मैं देख लेता हूँ बता देता हूँ, आपको last date जो है आपको, वो age make home, अच्छा, completion हो तो age category wise जो होगा sorry, यापे, age जो calculation होगा आपका 42, 40 years and 32 years, ये depending on इस date से calculation होगा, बाकी last date for application जो है, वो PDF का नीचे है, मैं देख बता देता हूँ, ये आपे valid mobile number होना चाहिए, आपको last date होगा, आपका PDF थोरा ज्यादा ही लंबा है ये आपको registration fees जो है, वो 600 देना है ये आपको important date आप देख सेकतो important dates जो है, opening online registration 8 में से start हुआ and close जो हुआ, वो आपको 6 जून में close हो जाएगा so last date of submission of payment जो online portfolio जो 8 जून तक है, so 8 जून के पहले आपको 8 में से start हो रहा है 8 जून इसका last date है, उससे पहले आपको form डान दाना है 600 आपका registration fee होगा ये आपे दानने के लिए, बाकी details के लिए आप description box में जाएए, link में दे दूँगा वहाँ से PDF को download करके पड़के वच्चे सा अगर आप eligible हो दिन आप definitely apply करो बहुत ही अच्छा job है, salary बहुत अच्छा है बहुत सारा benefit भी मिलेगा आपको and काफी duration जो होगा, वो काफी लंबा होगा वीडियो को like कर दो, चैनल को subscribe कर दो